तो गुड मॉर्निंग, राम राम, खम्मा गणी। मैं आपका यार दोस्त अर्जुन। तो स्वागत है आपका हमारी इस छोटी सी दुनिया में। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो आज की इस वीडियो में क्या है कि हमें कुछ पॉइंट है ड्राइविंग से रिलेटेड जो मेरे माइंड में खटक रहे थे और आपके माइंड में खटकते होंगे कि ये कंपनी ने मुंह देखने के लिए क्या दिया है। मतलब मैं भी यही देख समझता था स्टार्टिंग में कि ये मुंह देखने के लिए है, ठीक है। और इससे तो मतलब ऐसे ही है कि ये दोनों मिरर्स ज़्यादा बाहर का देखने के लिए, बट इससे मैं यही समझता था कि मुंह देखने के लिए है या ये है वो है। तो एक्चुअल में जब हमने ड्राइविंग सीखी तो हमें पता चला कि इसे Orvm बोला जाता है, इसे Orvm बोला जाता है और इसे Orvm बोला जाता है। तो इनका एक्चुअल में मतलब क्या है, तो आज की इस वीडियो में यही जानेंगे कि इनका एक्चुअल मीन क्या है और एक्चुअल मतलब क्या है। तो Orvm का मतलब रहता है इंटरनल रियर व्यू मिरर और साथ ही Orvm का आउटर रियर व्यू मिरर। तो अब अर्जुन भाई इतनी इंग्लिश के वर्ड्स तो बोल दिए, इनका मतलब क्या है? तो इनका एक्चुअल में ये मतलब है, ये इससे अंदर से जो पीछे की इंटरनल रियर व्यू मिरर से क्या होता है कि पीछे का व्यू, जैसे कि सडन कोई गाड़ियाँ आती हैं पीछे से, तो पीछे के मिरर से अपन को ऐसे तो देख नहीं सकते, तो उसे देखने के लिए ये काम में आता है। और साथ ही एक और जो टिप रहती है कि गाड़ी चलाते हैं तो सडनली क्या होता है कि कई बार कुछ सामने आ जाता है, तो बेसिकली उस सिचुएशन में हमें क्या करना होता है, सामने कुछ आया, ब्रेक लगाया, गाड़ी को रोका, ये तो कॉमन सी बात हो गई। लेकिन इसके साथ में एक चीज़ होती है कि पीछे देखना पड़ता है कि पीछे कोई गाड़ी तो नहीं है, कि हमने तो रोक ली गाड़ी, वो गाड़ी नहीं रोक पाई और हमारे अंदर आ गई, तो नुकसान तो हमारा ही है, क्योंकि पीछे से नुकसान करेगी तो उसके भी नुकसान है, हमारा भी नुकसान है। तो ये उस सिचुएशन में काम में आता है कि Orvm में से क्या होता है कि पीछे की ग्लास का पूरा व्यू रहता है, एंड जब भी अगर अपन गाड़ी को रोकने की बात करते हैं तो उससे पहले एक नज़र यहाँ पे मारनी पड़ती है, जिससे क्या होगा कि गाड़ी का पता चल जाएगा पीछे कौन सी गाड़ी है, क्या है क्या नहीं है, तो उसकी स्पीड को हम जज कर लेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम उसी हिसाब से कम ब्रेक लगाएंगे और थोड़ा टालने की करेंगे गाड़ी को। तो एंड अगर सडनली आ जाता है तब तो रोकनी ही पड़ती है, वो फिर चाहे कुछ भी हो जाए तो गाड़ी को रोकना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो ये इसका काम क्या रहता है कि पीछे से मिरर में जो दिखता है, पीछे का व्यू हमें देता है ये अंदर से। और साथ में ओ आर वी एम्स का काम क्या रहता है कि राइट या लेफ्ट से जो गाड़ियाँ आ रही हैं उनको हमें देखने को मिलता है। अब बात करें तो इनको सही सेटअप कैसे रहता है, कि इनका सही सेटअप कैसे रहता है। तो इनका सही सेटअप ऐसे है कि इससे क्या होता है कि इसे प्रॉपर एक DRIVER को आपको देख लीजिए कि आपको पीछे का कांच पूरा दिखना चाहिए, पीछे का जो मिरर है वो पूरा दिखना चाहिए, ये उस हिसाब से सेटअप कर लीजिए, ठीक है।
तो उस हिसाब से अगर सेटअप होगा तो मेरे यहाँ से पूरा सेटअप है तो मैं हल्की सी नज़र मारूँ तो मुझे पूरा दिख रहा है। बस हल्की सी झलक से हमें आगे का पीछे का पूरा दिखना चाहिए। तो अब गाड़ी में कितनी मिरर्स हो गए? एक, दो, तीन, चार। मतलब इन मिरर से हमें गाड़ी को जज करना पड़ता है, क्योंकि इनके बिना गाड़ी को चलाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि गाड़ी अभी ऐसे नहीं देख सकते, ऐसे नहीं देख सकते, ऐसे नहीं देख सकते, लेकिन इन मिरर्स की हेल्प से हम हल्की सी नज़र घुमाई, हल्की सी नज़र घुमाई, आगे देखा, काम ख़त्म। तो ये रहता है। तो अब outer outer rear view mirror की बात करें तो ये सेटअप कैसे होते हैं? तो इसमें क्या होता है कि एक ब्लाइंड स्पॉट क्रिएट हो जाता है। पीछे के मिरर्स में एक ब्लाइंड स्पॉट क्रिएट होता है। उस सिचुएशन में क्या करना है कि बराबर आपको देखना है कि आपको गाड़ी की रियर दिखना चाहिए। ये चीज़ होती है कि हल्का सा गाड़ी का रियर दिखना चाहिए। ऐसा नहीं कि पूरी बॉडी दिखती रहे पीछे तक, आपने पूरा घुमा दिया, नहीं। जितना हो सके उतना ज़्यादा रोड का व्यू दिखना चाहिए और गाड़ी का एंड दिखना चाहिए हल्का सा कि हाँ हमें अंदाज़ा रहे कि यहाँ पे गाड़ी का एंड है एंड साथ में पीछे का ये व्यू है कि लेफ़्ट या राइट से ये गाड़ी आ रही है, इससे ऐसे हैंडल करना है, इससे ऐसे टैगल करना है। तो ये सिचुएशन में रहता है। तो तो अब इसको एडजस्ट की बात करें तो अब जैसे कि यहाँ पे ये ऑटोमेटिक मिरर्स हैं तो यहाँ पे अंदर से कंट्रोल्स दिए गए हैं कि एक जॉयस्टिक टाइप सी नॉब है और साथ में एक बटन है जिससे दबाने से ये गाड़ी के मिरर्स फोल्ड हो जाते हैं और जैसे वापस से दबाएँ तो ये अनफोल्ड हो जाते हैं। लेकिन और साथ में एक नॉब है जिससे क्या होता है अंदर के मिरर हैं तो यहाँ पे बेसिकली इस पर तो मिट गए हैं लेकिन कुछ इस टाइप से होते हैं कि इसको राइट में घुमाया पूरा इसको, फिर बाद जब ये घूमे नहीं तब आपको क्या करना है ऐसे, अब आपको यहाँ पे ऐसे बैठना है कि आपकी ड्राइविंग पोजीशन में बैठ गए और साथ में राइट में घुमाया नज़र कि आपको जहाँ पे लग रहा है। अब जैसे कि मेरे को यहाँ पे पूरा दिख रहा है कि मुझे गाड़ी का एंड पूरा दिख रहा है और मुझे पीछे की लगभग लगभग पूरा रोड का व्यू मिल रहा है। देखिए इससे लेके यहाँ तक मेरे को पूरा व्यू मिल रहा है, ठीक है। और साथ ही यही चीज़ होती है उस साइड के मिरर में मेरे को। अब जैसे कि ये, हाँ अब ये प्रॉपर है, तो इस सिचुएशन में क्या है कि मेरे को दिख रहा है कि गाड़ी का एंड कहाँ है और पीछे तक का व्यू कहाँ तक का मिल रहा है मेरे को। तो जितना ज़्यादा व्यू मिले वो सही रहता है। तो ये है कुछ। अब इस टाइप से एडजस्ट करने और साथ में इसको एक नीचे बटन दिया गया रहता है, I R V M के नीचे एक बटन होता है। तो इसमें क्या होता है कि इसको ऐसे करते हैं और या ऐसे करते हैं। तो अब I R V M कितने टाइप से होते हैं? I R V M तीन टाइप से होते हैं, तो जो कि मिलते हैं नॉर्मल कार्स में। क्या होता है ये बटन नहीं रहता तो वो डे नाइट एडजस्टेबल नहीं रहते एंड उनको नॉर्मली फिक्स पोजीशन में सेटअप करा करा जाता है। जिससे क्या होता है कि पीछे की अगर कोई नाइट में गाड़ी की लाइट पड़ती है तो उस सिचुएशन में हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि चाहे कितनी भी लाइट पड़े, हमें हैंडल करनी पड़ती है। और दूसरी तो ये वाले आते हैं, इनमें डे नाइट का यहाँ पे एक स्विच दिया जाता है, जिससे क्या हो जाता है, ऐसे है तो डे में है और ऐसे किया तो नाइट में, नाइट इस क्या है, इससे क्या होगा कि एक ब्लैक सी पड़ जाएगी जिससे हमें पीछे का व्यू तो पूरा दिखेगा, लेकिन अगर कोई लाइट पड़ेगी सडन तो उससे हमें कोई इम्पैक्ट नहीं होगा हमारी आंखों पे, ठीक है। और एक थर्ड आते हैं जो ऑटोमेटिकली वो खुद ही सेंस करते हैं कि अगर पीछे से कोई लाइट पड़ रही है तो वो खुद ही उस चीज़ को कंट्रोल में कर लेंगे। तो आशा करता हूँ आपको इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।